Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और पिछली वीडियोस में हमने देखा कि कैसे आप किसी भी वेबसाइट की सब डोमेन्स और जीमेल आईडीज निकाल सकते हैं। इसी तरह से आज की वीडियो में हम देखने वाले कि कैसे आप वेबसाइट की Technologies को फाइंड कर सकते हैं और उनसे इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले मूव करते हैं अपने फायरफॉक्स के ऊपर और फिर हम यहाँ पर टाइप करेंगे गूगल डॉट कॉम, उसके बाद इंटर करेंगे और यहाँ पर हम टाइप करेंगे BuiltWith. सो आप देख सकते हैं जो स्टार्टिंग में लिंक है BuiltWith technology lookup, इसको आपको ओपन करना है। एंड then आप यहाँ पर देख सकते हैं इस वेबसाइट के अंदर आप जिस भी वेबसाइट के ऊपर बग बाउंटी कर रहे हैं या फिर पेनिट्रेशन टेस्टिंग कर रहे हैं उसका यूआरएल डालकर उनके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। लाइक यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ टेस्ला डॉट कॉम, उसके बाद इंटर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास बहुत सारे डिटेल्स आ चुके हैं। यहाँ पर है Akamai, Ampliz, Google optimize 360, four C T, Google analytics, Twitter website universal tag. यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास Apple white list, bug crowd, उसके बाद in LinkedIn, Zapier, Stack, Google tag manager, इन सारे वेबसाइट्स के अंदर जो भी टेस्ला के जो टैग्स हैं उन सब का इंफॉर्मेशन हमको ये वेबसाइट दिखा देती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास टीम व्यूअर भी है, इसी तरह से गिटहब भी है। तो यहाँ पर इस वेबसाइट का काम क्या होता है कि आप जो भी यूआरएल डालते हैं उसके बारे में सभी डिटेल्स ये निकाल के दे देता है। ये तो Technology प्रोफाइल था, अभी हम डिटेल Technology प्रोफाइल चेक करते हैं। सो गाइस यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करने का ऑप्शन दिखा रहा है, बट हम यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करने वाले नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम मूव करेंगे अपने दूसरे टूल के ऊपर। तो उसके लिए हम अपना न्यू टैब ओपन करते हैं और फिर हम यहाँ पर टाइप करते हैं Wappalyzer. सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इसको अपने फायरफॉक्स में ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर ऑलरेडी मैंने ऐड कर रखा है। तो आप इसको ऐड करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं Wappalyzer get this extension for Firefox, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा ऐड का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करके ऐड कर देना होगा यहाँ पर अपने फायरफॉक्स के अंदर। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखा है, इसलिए मेरे पास यहाँ पर रिमूव का ऑप्शन आ रहा है। तो ये कैसे काम करता है कि जो वेबसाइट है उसके अंदर कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फिर कौन सी Technology यूज हुई है उन सभी का डिटेल्स ये निकाल के दे देता है। जैसे कि यहाँ पर मैं न्यू टैब ओपन करूँगा और यहाँ पर मैं टाइप करूँगा टेस्ला डॉट कॉम, उसके बाद मैं इसको इंटर करूँगा, उसके बाद हम इसको ओपन करेंगे। सो गाइस ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब इसके अंदर कौन कौन सी Technology यूज हुई है उसको चेक करने के लिए हम अपने वेपलाइजर एडॉन्स को चेक करेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो सीएमएस है वो ड्रुपल पर होस्टेड है और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इसका पीएचपी है। तो इसका यूज करके आप क्या कर सकते हैं कि इसके अंदर, इस लैंग्वेज के अंदर अगर कोई यहाँ पर बग मिलता है हमें तो उस पर एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। इसी तरह एनालिटिक्स के अंदर गूगल एनालिटिक्स, सीडीएन के अंदर अकमल, जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क के अंदर रिएक्ट है, एडवर्टाइजिंग के लिए ट्विटर एड्स, इशू ट्रैकर्स के लिए सेंट्री, टैग मैनेजर्स के लिए गूगल टैग मैनेजर और सिक्योरिटी के लिए एच एस टी एस और अकमल बोट मैनेजर। इसी तरह से जावा स्क्रिप्ट लाइब्रेरीज के अंदर लोडास एंड लोजार्ड डॉट जे एस है। सो गाइस, ये सारी चीज़ें आप वेपलाइजर की हेल्प से निकाल सकते हैं। और अब हम BuiltWith वेबसाइट के अंदर देख लेते हैं कि उसके अंदर कौन-कौन सी Technologies यूज हुई हैं उसको बिल्ड करने के लिए। तो हम आ जाते हैं अपने BuiltWith वेबसाइट के अंदर और उसके बाद यहाँ पर हम अपने एक्सटेंशन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं JavaScript frameworks, C D N, security, JavaScript libraries, font scripts, pass, web frameworks, UI frameworks और ये सारी चीज़ें कौन-कौन सी लैंग्वेज या फिर कौन-कौन सी वेबसाइट्स पर होस्टेड हैं वो सभी डिटेल इन्फो आपको यहाँ पर दिखा देगा। तो इसी तरह से आपको वेपलाइजर यूज करके अपनी जो बग बाउंटी आप जहाँ पर कर रहे हैं उस वेबसाइट का डिटेल इन्फो या कौन सी Technology से वो बिल्ट हुई है उन सभी का डिटेल यहाँ से आप निकाल सकते हैं। और अब हम मूव करते हैं अपने एक और टूल के ऊपर जो कि हम टर्मिनल के ऊपर देखने वाले हैं। तो इसके लिए मैं इसको मिनिमाइज करता हूं और फिर हम ओपन करते हैं अपने टर्मिनल को और फिर हम यहाँ पर टाइप करेंगे WhatWeb, उसके बाद हम इसको एंटर करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं WhatWeb टूल रन कर चुका है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है कि WhatWeb और उसके बाद जो भी आपका वेबसाइट है उसका यूआरएल यहाँ पर टाइप करना होता है। तो हम यहाँ पर टाइप करते हैं WhatWeb और फिर हम यहाँ पर अपने ब्राउज़र पर आ जाते हैं। यहाँ पर न्यू टैब ओपन करके हम यहाँ पर टाइप करते हैं टेस्ला डॉट कॉम, इंटर करते हैं और फिर इसको हम कॉपी करते हैं, फिर मिनिमाइज करते हैं और फिर यहाँ पर आकर पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद हम इसको एंटर करते हैं। लेट्स सी हमारे पास क्या क्या रिजल्ट्स आते हैं। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास उतना ज़्यादा डिटेल इन्फो नहीं आया है, बट फिर भी as an ethical hacker, as an pen tester आपको ये सारी चीज़ें जानने की बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर हमारे पास आ चुका है होस्ट का नेम, कंट्री का नेम, उसके बाद H T T P server, Akamai host और I P address आ चुका है हमारे पास। इसी तरह से हमारे पास और भी इन्फो आ चुकी है, बट यहाँ पर टाइटल में एक्सेस डिनाइड है और हमारे पास अनकॉमन हेडर्स भी आ चुका है, बट यहाँ पर शायद ये एरर दिखा रहा है और इन्होंने अपना सिक्योरिटी और भी स्ट्रॉन्ग कर रखा है, इसलिए हमारे पास कॉमन हेडर्स नहीं दिखा रहा है। बट डोंट वरी, अगर आप किसी वेबसाइट के अंदर बग बाउंटी कर रहे हैं तो वहाँ पर आप इस टूल का यूज करके और भी इन्फो निकाल सकते हैं। और अगर आपको यहाँ से नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर आकर BuiltWith के अंदर अपने वेबसाइट का डिटेल्स निकाल सकते हैं। इसी तरह से अगर आपको यहाँ पर भी कोई इन्फो नहीं मिलता है, मान लो मिलता है बट उतना इंपॉर्टेंट इन्फो नहीं मिलता है, तब भी आप वेपलाइजर का यूज करके और भी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। मेनली जो पेन टेस्टर होते हैं वो वेपलाइजर का ही यूज करते हैं website technologies फाइंड करने के लिए, इसलिए मैं भी रिकमेंड करता हूं कि आप वेपलाइजर को ही यूज करें और अपने फायरफॉक्स एक्सटेंशन में ऐड कर लें, ताकि आपको सिंपली वेबसाइट ओपन करते ही एक्सटेंशन पर क्लिक करके डायरेक्ट आपको सभी इन्फॉर्मेशन दिख जाए। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप website technologies निकाल सकते हैं, जिसमें हमने सबसे पहले देखा कि आप कैसे BuiltWith वेबसाइट का यूज कर सकते हैं और फिर हमने देखा कि कैसे आप वेपलाइजर का यूज कर सकते हैं और उसके बाद हमने WhatWeb टूल का यूज किया। और आगे आने वाली वीडियोस के अंदर हम देखेंगे कि कैसे आप और भी एडवांस वे में इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। So till then stay safe, stay secure, thank you.